नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में माफिया डॉन atiq ahmad और उसके भाई अशरफ अहमद की बीती रात साढ़े दस बजे के लगभग कॉल्विन हॉस्पिटल के गेट के ठीक सामने गोली मारकर हत्या कर दी जाती है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश की राजनीतिक सरगर्मी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। पूरे उत्तर प्रदेश राज्य में धारा 144 लागू है, तो वहीं प्रयागराज में इंटरनेट सेवाएं पूरी तरीके से ठप है। तीन सदस्यीय टीम का गठन किया गया है, जहां हर दो घंटे में प्रयागराज की रिपोर्ट योगी आदित्यनाथ की तरफ से मांगी गई है। ऐसे में अब उत्तर प्रदेश के बाद bihar की राजनीतिक सरगर्मी का पारा भी चढ़ चुका है, जहां, अ, bihar में जाप सुप्रीमो और पूर्व सांसद pappu yadav ने उत्तर प्रदेश में हुई इस बड़ी घटना को लेकर बड़ा बयान दिया है और इस पूरी घटना की कड़ी निंदा भी की है। क्या कुछ लिखा है pappu yadav ने अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से? pappu yadav का क्या कुछ कहना है, पहले हम आपको वो दिखवाते हैं। pappu yadav ने ट्वीट कर लिखा, जब गैंग सत्ता पर काबिज होता हो जाता है तो रामराज नहीं आता, गैंगवार होता है। संविधान का एक इनकाउंटर कर पुलिस को राजनीति के लिए सुपारी किलर बना दिया जाता है, तो वही नंगा नाच होता है जो इलाहाबाद में अभी हुआ है। दरअसल यूपी के प्रयागराज में माफिया डॉन atiq ahmad और उसके भाई अशरफ की कल रात शनिवार को गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस हत्या के बाद अब राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है। कल शनिवार की रात मीडिया कर्मी के रूप में पहुंचे हमलावरों ने अतीक और उसके भाई पर गोलियों की बौछार कर दी और दोनों को वहीं ढेर कर दिया। जब तक पुलिस को समझ पाती दोनों की जान जा चुकी थी। इस मामले में यूपी सरकार ने सत्रह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है और मामले में की जांच में तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग से कराने का फैसला लिया है। इस मामले में जाप अध्यक्ष pappu yadav ने यूपी सरकार को घेरा है। गौरतलब है कि जाप अध्यक्ष pappu yadav ने माफिया atiq ahmad और उसके भाई अशरफ की हत्या पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि जब गैंग सत्ता पर काबिज हो जाता है तो रामराज नहीं आता, गैंगवार होता है। संविधान का एनकाउंटर कर पुलिस को राजनीति के लिए सुपारी किलर बना दिया जाता है तो वही नंगा नाच होता है जो इलाहाबाद में अभी हुआ है। वहीं राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद की पार्टी के नेता शक्ति सिंह यादव ने इस घटना को लेकर कहा, पुलिस कस्टडी और कैमरे के सामने atiq ahmad और उसके भाई की हत्या कर दी जाती है और पार्टी विशेष के नारे लगाए जाते हैं। इसे यूपी पुलिस की सफलता मान लूं या विफलता, क्या ये मानवाधिकार का उल्लंघन नहीं है? यूपी में जंगल राज है या कानून का राज, ये जनता तय करे। बता दें कि शनिवार देर शाम को माफिया डॉन atiq ahmad और अशरफ की उस समय गोली मारकर हत्या कर दी गई जब दोनों को मेडिकल के लिए प्रयागराज के मंडलीय चिकित्सालय ले जाया जा रहा था। वहां दोनों मीडिया कर्मियों से बातचीत कर रहे थे। उसी दौरान मीडिया कर्मी के रूप में कुछ हमलावर पहुंच गए और अब और जब अतीक मीडिया से बात कर रहा था तब हमलावरों ने ताबड़तोड़ गोलियां दागनी शुरू कर दी। इस दौरान मीडिया कर्मियों का कैमरा ऑन था और पूरी घटना कैमरे में कैद हो गई।
इस पूरी घटना के बाद उत्तर प्रदेश की सरकार ने 17 पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया। ये वही 17 पुलिसकर्मी हैं जो उस वक्त सुरक्षा में तैनात थे atiq ahmad और अशरफ अहमद के। साथ ही साथ तीन सदस्यीय जो है न्यायिक टीम का गठन किया गया है। पूरे राज्य को शांत करने की कोशिश की जा रही है। पूरे राज्य में संवेदनशील माहौल जो है वो उत्पन्न हो गया है और अब ये जो तड़का है वो bihar की राजनीति में भी लग रहा है, जहां सबसे पहले जाप सुप्रीमो pappu yadav ने अपनी तरफ से बड़ा बयान जारी किया है और, और उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार पर हमला बोला है और कड़ी निंदा करते हुए कहा है कि ये राम राज नहीं बल्कि गैंगवार है, जहां राजनीति के लिए पुलिस को किलर सुपारी बनाया गया है। और इस तरह की घटना इलाहाबाद में देखने को मिली है, जहां जंगल राज उत्तर प्रदेश में स्थापित हो चुका है। pappu yadav की पहली प्रतिक्रिया bihar से निकलकर सामने आई है। अब देखने वाली बात यह है कि bihar की राजनीतिक सरगर्मी का पारा कहां तक चढ़ता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।